नमस्कार, आज की परिचर्चा में आप सभी का स्वागत है। आज के व्याख्यान का विषय है स्वतंत्रता। पिछले व्याख्यान में हमने सीखा कि समानता का अर्थ क्या होता है, समानता के विकास और उससे जुड़े विभिन्न मत कौन से हैं तथा स्वतंत्रता और समानता में क्या संबंध है। आज के इस व्याख्यान में हम उससे आगे की कड़ी में स्वतंत्रता की चर्चा करेंगे। स्वतंत्रता में हम जानेंगे कि स्वतंत्रता क्या होती है, इसका क्या स्वरूप है, इसके कौन-कौन से आयाम और दृष्टिकोण हैं, स्वतंत्रता पर प्रचलित विद्वानों के मतों का उल्लेख करेंगे आदि। आज के हमारे विषय विशेषज्ञ हैं डॉक्टर शिवपूजन प्रसाद पाठक, जो वर्तमान में भारती कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर हैं, और मैं साक्षी मांडवाल। उद्देश्य। इस व्याख्यान के मुख्य उद्देश्य इस प्रकार हैं। स्वतंत्रता की अवधारणा को समझना, स्वतंत्रता के विभिन्न रूपों की चर्चा करना, स्वतंत्रता के विभिन्न दृष्टिकोण जैसे उदारवाद, मार्क्सवाद, नारीवाद व उपाश्रित का मत जानना, स्वतंत्रता के मुख्य आयामों का उल्लेख करना आदि। स्वतंत्रता की अवधारणा। स्वतंत्रता का कोई निश्चित अर्थ नहीं है। यह देश काल के अनुरूप विभिन्न सामाजिक एवं राजनीतिक परिस्थितियों के अनुसार बदलती है। यदि भारतीय संस्कृति में स्वतंत्रता की चरम सीमा मोक्ष को माना गया है, तो आधुनिक पश्चिमी समाज में स्वतंत्रता के लक्ष्य का संदर्भ सामाजिक जीवन को बेहतर ढंग से संयोजित करके व्यक्ति को राज्य के निरंकुश हस्तक्षेप से सुरक्षित रखने में रहा है। स्वतंत्रता दो अर्थों में प्रयुक्त होती है। प्रथम, मानवीय अस्तित्व के एक गुण के रूप में जिससे व्यक्ति प्रकृति का प्रयोग करके विकास करता है। दूसरे अर्थ में स्वतंत्रता मनुष्य की एक दशा है जिसमें मनुष्य बिना किसी बंधन के स्वैच्छिक चुनाव द्वारा स्वयं नियोजित लक्ष्यों की पूर्ति में समर्थ होता है। राजनीतिक सिद्धांत में स्वतंत्रता को मनुष्य की स्वाभाविक दशा के रूप में ही अध्ययन किया जाता है। आधुनिक आदर्श के रूप में स्वतंत्रता के उदय को सत्रह में संपन्न फ्रांसीसी क्रांति के उपरांत स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व मूल्यों को पाने की घोषणा में देख सकते हैं। राजनीति के क्षेत्र में इसे दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है। पहला, राष्ट्रीय स्वतंत्रता। दूसरा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता।
वस्तुतः हमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता को राजनीतिक मूल्य के रूप में अध्ययन करना है। स्वतंत्रता की दो अवस्थाएँ हो सकती हैं। प्रथम, निर्बाध रूप से स्वतंत्र होना। दूसरा, सामाजिक प्राणी होने की वजह से सभी को वह स्वतंत्रता उपलब्ध कराना। इस अर्थ में राज्य स्वतंत्रता पर कुछ सीमाएँ भी आरोपित कर सकता है। उपरोक्त में प्रथम भाव नकारात्मक स्वतंत्रता के विचारकों में दिखता है एवं द्वितीय भाव स्वतंत्रता के सकारात्मक अर्थ को स्वीकारने वाले विचारकों द्वारा स्वीकारा गया है। नकारात्मक स्वतंत्रता के परिवर्तकों में जे एस मिल ने कहा है, स्वतंत्रता कम से कम मानव गतिविधियों के आत्मा संबंधी क्षेत्रों में प्रतिबंधों से उन्मुक्ति का नाम है। सील के अनुसार स्वतंत्रता अतिशासन की विरोधी है। स्वतंत्रता की सकारात्मक परिभाषा देने वाले इस प्रकार हैं। मैकेंजी के अनुसार स्वतंत्रता विवेकपूर्ण प्रतिबंधों की उपस्थिति है। थॉमस एच ग्रीन के अनुसार स्वतंत्रता वह करने की शक्ति है जो करणीय है एवं वह उपयोग करने की शक्ति है जो उपयोग योग्य है। लास्की के अनुसार स्वतंत्रता उस वातावरण को कायम रखना है जिसमें लोगों को अपने पूर्णत्व का अवसर प्राप्त हो सके। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि स्वतंत्रता की वर्तमान अवधारणा में पहला, बाह्य हस्तक्षेपों के अभाव में किया गया स्वतंत्र कर्म नकारात्मक रूप। दूसरा, अपने लक्ष्यों की प्राप्ति की योग्यता रखना एवं अवसरों का होना सकारात्मक। तीसरा, स्वयं के लिए बिना किसी बाह्य दबाव के एवं आंतरिक विवशता के उद्देश्यों के विवेकपूर्ण चयन कर सकने की क्षमता ही स्वतंत्रता है, स्वाधीनता। नकारात्मक एवं सकारात्मक स्वतंत्रता। पहला, स्वतंत्रता की अवधारणा न केवल प्रतिबंधों के अभाव से ही स्वत होती है, अपितु अवसर की उपस्थिति रूपी सकारात्मक भाव को भी इसमें शामिल करना अनिवार्य है, क्योंकि नकारात्मक अर्थों में यदि सिर्फ प्रतिबंधों के अभाव को ही हम स्वतंत्रता का अर्थ समझेंगे तो इसका अभिप्राय होगा कि कुछ लोग ही चयन करने में सक्षम हैं। उनका चयन भी उपलब्ध विकल्पों के अंतर्गत ही होगा, अर्थात भौतिक एवं सामाजिक परिस्थितियों द्वारा निर्धारित सीमा के भीतर ही चयन करना उनकी विवशता होगी। इस प्रकार प्रतिबंधों के अभाव में चयन की स्वतंत्रता रूपी निरंकुश स्वेच्छाचारिता जो दिखाई देती है, यथार्थ में वह नियतिवाद में बदल जाती है। अतः स्वतंत्रता जीवन की ऐसी अवस्था है जिसमें व्यक्ति के जीवन पर न्यूनतम प्रतिबंध एवं व्यक्तित्व के विकास हेतु अधिकतम सुविधा उपलब्ध कराई जाए। दूसरा, स्वतंत्रता का अर्थ नियंत्रित स्वतंत्रता से है, अर्थात स्वतंत्रता सापेक्ष होती है, निरपेक्ष नहीं। नियंत्रित स्वतंत्रता से आशय स्वच्छंदता एवं परतंत्रता के बीच की स्थिति से है, जिसे हम स्वाधीनता के रूप में समझ सकते हैं।
हम इसका ऐसा प्रयोग नहीं कर सकते जो स्वच्छंद रूप से दूसरे की स्वतंत्रता को बाधा पहुंचाए। नकारात्मक स्वतंत्रता के विकास में प्रमुख योगदान Adam Smith, John Locke, David Hume, Herbert Spencer, Jeremy Bentham और जे एस मिल जैसे विद्वानों की कृतियों में हुआ। समकालीन समय में मुख्य रूप से कुछ अर्थशास्त्रियों के लेखन में नकारात्मक स्वतंत्रता की ओर वापसी हुई, जिसमें अधिकतम स्वतंत्रता बाजार और स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की हिमायत की गई है। F Hayek, Milton Friedman, Robert Nozick तथा आइजिया बर्लिन के लेखनों में नव उदारवाद की प्रवृत्तियाँ स्पष्ट होती हैं। नकारात्मक स्वतंत्रता और जे एस मिल। नकारात्मक स्वतंत्रता के बड़े प्रवर्तक में मिल का नाम आता है। अपनी पुस्तक निबंध ऑन लिबर्टी में मिल ने स्वतंत्रता को केवल राज्य के हस्तक्षेप तक ही सीमित नहीं रखा है। उसमें समाज, लोकमत और सामाजिक रीति परंपराओं से भी स्वतंत्रता की हिमायत की गई। मिल ने स्वतंत्रता को आत्मविकास का एक साधन माना है। उन्होंने कहा कि जब तक किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता से अन्यों के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं होता है, तब तक उस पर प्रतिबंध आरोपित नहीं करना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति दिन भर धूम्रपान करता है, मद्यपान करता है, जुआ खेलता है, यहाँ तक कि यदि आत्महत्या भी करना चाहे तो उसे वैसा करने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, क्योंकि यह उसका निजी निर्णय है और उसे अपने विकास के लिए अपनी पसंद के मार्ग पर चलने देने की पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए। मिल ने आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप के सिद्धांत का समर्थन किया। मिल का दृढ़ विश्वास था कि सामाजिक तथा राजनीतिक प्रगति मुख्यतः व्यक्ति की स्वतंत्रता पर निर्भर करती है। अतः प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा अनुसार चयन की स्वतंत्रता होनी चाहिए। मिल ने लोकतंत्र में बहुमत के अत्याचार से अल्पसंख्यकों की रक्षा हेतु कहा है। लोगों को अपने ऊपर अपनी सत्ता पर अंकुश लगाने की कोई जरूरत शायद ना हो। यह धारणा स्वयं सिद्ध हो सकती है। स्वशासन और स्वयं अपने ऊपर लोगों की सत्ता। इस तरह के मुहावरे मामले की सच्ची स्थिति को अभिव्यक्त नहीं करते। सत्ता का प्रयोग करने वाले लोग हमेशा वही लोग नहीं होते जिन पर उसका प्रयोग किया जाता है, और जिस स्वशासन की बात की जाती है वह प्रत्येक द्वारा स्वयं पर शासन नहीं होता, बल्कि बाकी के लोगों द्वारा प्रत्येक पर शासन होता है।
लोकतंत्र में बहुमत का आचार विचार अभिव्यक्ति के मामले में दिखाई देता है। समकालीन समय में आइजिया बर्लिन, फ्रिडमैन, हाइक इत्यादि ने नकारात्मक उदारवाद को स्वेच्छातंत्रवाद के अंतर्गत पुनर्जीवित किया। आइजिया बर्लिन ने अपनी चर्चित कृति फॉर एसेस ऑन लिबर्टी के अंतर्गत तर्क दिया है कि राज्य केवल व्यक्ति की नकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा कर सकता है। सकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा करना राज्य के कार्य क्षेत्र में नहीं आता। बर्लिन के अनुसार नकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है कि व्यक्ति को अपने कार्यों का चयन करने से रोका ना जाए। सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है कि व्यक्ति को अपने ऊपर पूर्ण नियंत्रण होना चाहिए। बर्लिन के अनुसार अगर कोई व्यक्ति गरुड़ पक्षी की तरह पंख फैलाकर आकाश में उड़ नहीं सकता या केवल मछली की तरह समुद्र में तैर नहीं सकता तो यह उसकी अपनी कमी है। ऐसी स्थिति में वह यह नहीं कह सकता है कि उसे राजनीतिक स्वतंत्रता से वंचित किया जाता है। राज्य केवल यह कर सकता है कि जहाँ तक हो सके वह व्यक्ति की स्वयं निर्धारित गतिविधियों पर कोई प्रतिबंध न लगाए। अतः प्रस्तुत अर्थ में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल नकारात्मक स्वतंत्रता है। इस प्रकार परंपरागत उदारवादियों तथा नव उदारवादियों की मान्यताएँ समान हैं, जिसकी कुछ विशेषताएँ इस प्रकार हैं। पहला, सभी व्यक्ति तर्कशील प्राणी हैं और प्रत्येक व्यक्ति जानता है कि उसका हित क्या है। दूसरा, स्वतंत्रता तंत्रवत नकारात्मक है तथा प्रतिबंधों के अभाव की उपज है। तीसरा, राज्य या समाज व्यक्ति की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप नहीं कर सकता। मुख्य स्वतंत्रताएँ विचार और सभाओं में शामिल होने की स्वतंत्रताएँ हैं और वे सभी आवश्यक रूप से व्यक्तिगत हैं। चौथा, व्यक्तिगत हित और सामूहिक सामाजिक हित में कोई भी भेद नहीं है, क्योंकि दोनों हितों की सिद्धि करते हैं। व्यक्तिगत स्वतंत्रता किसी भी सामाजिक प्रगति की पूर्व शर्त है। पांचवा, व्यक्तियों की जिन कार्यवाहियों से समाज प्रभावित होता है, राज्य उन्हें कानूनों और न्याय व्यवस्था के उपयोग द्वारा नियंत्रित कर सकता है और रोक सकता है, लेकिन यह हस्तक्षेप न्यूनतम होना चाहिए। छठा, इस बात की संवैधानिक गारंटी होनी चाहिए कि राज्य कानूनों के द्वारा व्यक्तिगत स्वतंत्रताएँ छीन नहीं सकता। नकारात्मक अवधारणा को स्वीकार करने में भी आपत्तियाँ हो सकती हैं। वह इस प्रकार है। पहली, दार्शनिक स्तर व्यक्ति संबंधी अणुवादी सिद्धांत मान्य नहीं है, क्योंकि व्यक्ति सामाजिक प्राणी होता है। मनुष्य प्राचीन काल से समाज में रहता है तथा उन्हीं नियमों तथा प्रथाओं का पालन करता है जो सामाजिक मूल्यों से जुड़े हुए हैं। दूसरा, नैतिक रूप से व्यक्ति जो चाहे वह कर सकता है। ऐसी स्थिति में स्वतंत्रता अपने आप से संघर्ष करने लगती है। जैसे एक व्यक्ति की स्वतंत्रता निर्बाध रूप से होगी तो अन्य व्यक्तियों की स्वतंत्रता खतरे में पड़ जाएगी।
तीसरा, आर्थिक क्षेत्र में मुक्त प्रतिस्पर्धा वस्तुओं की कीमतों में व्यापक उतार चढ़ाव को जन्म देती है। कुछ लोगों के हाथों में संपत्ति तथा साधनों का अधिक संकेंद्रण हो जाता है। इससे परिणाम ये होता है कि अमीर अमीर हो जाता है, गरीब और गरीब होते जाते हैं। इसमें विषमता और शोषण बढ़ जाता है। इसकी प्रतिक्रिया स्वरूप समाजवाद और मार्क्सवाद का उदय हुआ। सकारात्मक स्वतंत्रता। 19वीं सदी मध्य से उदारवादी विश्व दृष्टि की समाजवादी और मार्क्सवादी व्यवस्था के बाद स्वतंत्रता की एक नई अवधारणा का उदय हुआ। सकारात्मक उदारवाद का समय चला गया। इस नई उदारवादी चिंतन धारा के प्रमुख चिंतक थॉमस हिल ग्रीन, वोसांके अनरेस्ट, बार्कर और लास्की प्रमुख थे। यद्यपि इसमें मैकफरसन, जॉन ग्रे और जॉन रॉल्स ने भी सामंतवाद के अंतर्गत महत्वपूर्ण योगदान दिया है। स्वतंत्रता की सकारात्मक अवधारणा मनुष्य के नैतिक तथा सामाजिक पहलू पर ज़ोर देती है और स्वतंत्रता समाज को फलीभूत करने के लिए आवश्यक सामाजिक, आर्थिक अवस्थाओं, कानून, नैतिकता, न्याय और समानता के संदर्भ में देखती है। एच जे लास्की ने स्वतंत्रता की इस प्रकार परिभाषाएँ दी हैं। स्वतंत्रता से मेरा तात्पर्य उस वातावरण का निर्माण करने से है जिसमें मनुष्यों को स्वयं का आत्मविकास करने का अवसर उपलब्ध होता है। इसलिए स्वतंत्रता अधिकारों की उपज है। अधिकारों के बिना स्वतंत्रता नहीं हो सकती क्योंकि अधिकारों के बिना मनुष्य ऐसे कानूनों के दास बन जाते हैं जो व्यक्ति की आवश्यकताओं से असंबद्ध है। इसलिए स्वतंत्रता एक सकारात्मक चीज़ है। उसका मतलब सिर्फ़ प्रतिबंधों की अनुपस्थिति नहीं है। लास्की ने स्वतंत्रता को तीन कोटियों में विभाजित किया, निजी, राजनीतिक और आर्थिक। निजी स्वतंत्रता से उनका तात्पर्य था व्यक्तिगत स्वतंत्रता जो नकारात्मक उदारवादियों की तरह है। राजनीतिक स्वतंत्रता का मतलब है राज्य के कार्य व्यापार में सक्रिय होने की शक्ति। इसके लिए दो शर्तें पूरी होनी चाहिए। प्रथम, शिक्षा तथा दूसरी, निष्पक्ष समाचार पत्रों की आपूर्ति। आर्थिक स्वतंत्रता से तात्पर्य है कि प्रत्येक व्यक्ति की अपनी रोजी रोटी के लिए पर्याप्त अवसर उपलब्ध होने चाहिए। हमें कल की ज़रूरतें पूरे करने के संबंध में सुरक्षा प्राप्त होनी चाहिए। इन स्वतंत्रताओं की उपस्थिति तथा प्राप्ति के लिए लास्की ने तीन सकारात्मक स्थितियों को आवश्यक माना है। विशेष अधिकारों की अनुपस्थिति अर्थात किसी व्यक्ति या परिवार को किसी प्रकार का विशेष अधिकार प्राप्त नहीं होना चाहिए। स्वतंत्रता की प्राप्ति तथा उपयोग हेतु समान अधिकारों की प्राप्ति आवश्यक है।
उत्तरदायी सरकार अर्थात सरकार को उत्तरदायी होना चाहिए। सरकार को ऐसी परिस्थितियाँ उपलब्ध करानी चाहिए जिससे सभी लोगों के अधिकारों की पूर्ति हो सके। यद्यपि कालोत्तर में लास्की ने सकारात्मक स्वतंत्रता के स्थान पर नकारात्मक स्वतंत्रता का पक्ष पोषण किया है। समकालीन समय में मैकफर्सन ने सकारात्मक स्वतंत्रता को विकासात्मक स्वतंत्रता के रूप में परिभाषित किया है। उन्होंने नकारात्मक एवं सकारात्मक स्वतंत्रता विभेद को नहीं माना। उन्होंने नकारात्मक स्वतंत्रता को दोहन शक्ति माना, जबकि सकारात्मक स्वतंत्रता को इसका दोहन प्रतिस्पर्धी माना। यह विकासात्मक स्वतंत्रता की पूर्व शर्त है। उन्होंने स्वतंत्रता की परिभाषा प्रत्येक व्यक्ति के लिए जीवन की बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति के साधनों की सुलभता और श्रम रोज़गार की उपलब्धता के रूप में की। अमर्त्य सेन ने भी अपनी पुस्तक डेवलपमेंट एज फ्रीडम में कहा है कि एक अभावग्रस्त व्यक्ति के लिए चयन की स्वतंत्रता निरर्थक है। अतः स्वतंत्रता का अर्थ व्यक्ति को न्यूनतम शिक्षा, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा उपलब्ध करानी चाहिए। स्वतंत्रता के संबंध में मार्क्सवादी विचार उदारवादी विचार से मूलतः भिन्न है। मार्क्सवादी स्वतंत्रता का अध्ययन ऐतिहासिक तथा समाजशास्त्रीय संदर्भ में करता है। प्रारंभिक समाजवाद में सभी को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त थी, किंतु वर्ग समाज के जन्म लेने के बाद स्वतंत्रता कुछ लोगों के हाथों में सीमित हो गई। साथ ही मार्क्सवाद संपत्तिशाली वर्ग के हितों की रक्षा करता है तथा यह एक शोषण का यंत्र है। उदारवादी व्यक्तिवादी व्यवस्था में मानव के नाम पर ही मानव का सबसे अधिक शोषण होता है। एक मनुष्य के लिए दूसरा मनुष्य बेजान और निर्जीव वस्तु बन जाता है और मनुष्यों का परस्पर संबंध मानवीय न रहकर संपत्ति संबंध अथवा बाज़ार संबंध बन जाता है। तर्क है कि जब तक वास्तविक विभाजन कायम रहेगा, तब तक वास्तविक स्वतंत्रता की प्राप्ति संभव नहीं होगी। जहाँ उदारवादी दृष्टिकोण स्वतंत्रता के केवल राजनीतिक पक्ष पर बल देता है, वहाँ मार्क्सवादी दृष्टिकोण आर्थिक स्वतंत्रता के लिए विशेष चिंतित दिखाई पड़ता है। स्वतंत्रता का मार्क्सवादी अर्थ है जीवन को संपूर्णता से जीना, अर्थात भोजन, वस्त्र, मकान आदि की आवश्यकता पूरी करने की आर्थिक क्षमता तथा व्यक्तित्व को विकसित करने के पर्याप्त अवसर। उदारवादी व्यक्ति के स्तर में विद्यमान असमानता और सामाजिक विषमता को मुक्त प्रतिस्पर्धा का परिणाम मानते हैं, जबकि मार्क्सवादी सामाजिक विषमता का मूल निजी संपत्ति को मानते हैं।
1843 में छपे अपने लेख द जूइस क्वेश्चन में मार्क्स ने स्पष्ट किया कि मानव की पूर्ण मुक्ति तथा स्वतंत्रता निजी संपत्ति को समाप्त किए बिना प्राप्त नहीं हो सकती। निजी संपत्ति की धारणा को अमानवीय मानते हुए मार्क्स ने अपने एक अन्य ग्रंथ economic and philosophical manuscript of 1844 में इसके पूर्ण उन्मूलन की मांग की। मार्क्स के अनुसार निजी संपत्ति की धारणा व्यक्ति को निजी लाभ में असीम वृद्धि के लिए प्रेरित करती है और यही प्रवृत्ति मानव तथा उसकी मानवता की हत्या का कारण बनती है। इसी प्रवृत्ति के कारण मनुष्य संपत्ति का स्वामी बनकर उसका गुलाम बन जाता है। इस प्रवृत्ति के कारण मनुष्य का नैतिक पतन होता है तथा वह अपने से, समाज से तथा प्रकृति से अलग होकर परायेपन का जीवन जीने लगता है। इस प्रकार पूंजीवादी व्यवस्था में आशाओं से स्वतंत्रता मिल ही नहीं सकती और इसके बिना राजनीतिक स्वतंत्रता बेमानी हो जाती है। मार्क्सवाद के अनुसार असली स्वतंत्रता को पाने के लिए वर्ग भेद को समाप्त करना होगा और इसके लिए क्रांति द्वारा पूंजीवादी व्यवस्था को समाप्त करना होगा। मार्क्स के अनुसार क्रांति के बाद वर्ग विहीन समाज की स्थापना होगी तथा वहाँ न्यायपूर्ण वितरण होगा तथा सभी की खोई हुई स्वतंत्रता प्राप्त होगी। ऐसी व्यवस्था की स्थापना तो नहीं हुई, किंतु समाजवादी देशों ने इससे प्रभावित होकर आर्थिक व्यवस्था पर अधिक बल प्रदान किया, जैसे काम का अधिकार, आराम तथा अवकाश का अधिकार। समाजवादी व्यवस्था में राज्य अंत करने के बजाय उसकी शक्ति में वृद्धि कर दी गई। उत्पादनों के साधनों के समाजीकरण द्वारा व्यक्ति का व्यक्ति द्वारा शोषण रोका गया। मार्क्सवादी इसी को असली स्वतंत्रता मानते हैं। फ्रेडरिक एंगल्स ने अपनी पुस्तक एंटी ड्यूटिंग के विरुद्ध के अंतर्गत स्वतंत्रता एवं विवशता में अंतर किया है। विवशता वह स्थिति है जिसमें मनुष्य की भौतिक वस्तुएँ प्रकृति के अटल नियमों से बंधी होती हैं और मनुष्य की अपनी इच्छा से कुछ भी संचालित नहीं होता, जबकि स्वतंत्रता का अर्थ है कि मनुष्य प्रकृति के नियमों का ज्ञान प्राप्त करके अपने निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए उनका व्यवस्थित प्रयोग करे। इस प्रकार विवशता से मुक्ति ही स्वतंत्रता है। समकालीन मार्क्सवादी विचारक एरिक फ्राम, हर्बर्ट मार्क्वेजे तथा हेबरमास इत्यादि ने स्वतंत्रता की अवधारणा को समकालीन समाज के अंतर्गत पुनः परिभाषित करने की कोशिश की है। युर्गेन हेबरमास ने अपनी बहुचर्चित कृति लेजिटिमेशन क्राइसिस के अंतर्गत स्वतंत्रता की संरचना को पूंजीवाद की वैधता के संकट के रूप में देखा है।
हेबरमास के अनुसार समकालीन विश्व में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और संगठन की विलक्षण प्रगति का परिणाम ये हुआ है कि मनुष्य की तर्क बुद्धि मनुष्य के उद्धार के दायित्व से विमुख हो गई है और तर्क संगति की भूमिका तकनीकी कार्य कुशलता बढ़ाने तक सीमित रह गई है। अतः तर्क बुद्धि मनुष्य की स्वतंत्रता का आधार न होकर उसकी पराधीनता का कारण बन गई है। एरिक फार्म ने अपनी चर्चित कृति एस्केप फ्रॉम फ्रीडम में समकालीन समाज के अंतर्गत मनुष्य के अकेलेपन की पीड़ा का मार्मिक चित्रण किया है। उसके अनुसार व्यक्ति सामाजिक, सांस्कृतिक बंधन से अपने आप को मुक्त अनुभव नहीं करता, बल्कि इस बंधन से अकेला हो जाता है। इससे वह नैतिक अकेलेपन का शिकार हो जाता है। जब ये अकेलापन बढ़ जाता है तो व्यक्ति मनोविदलता का शिकार हो जाता है। हर्बर्ट मार्क्वेजे ने अपनी प्रसिद्ध कृति One Dimensional Man Studies in the Ideology of Advance Industrial Society के अंतर्गत तर्क दिया है कि पूंजीवाद ने जनसंपर्क के साधनों को बड़ी चालाकी से इस्तेमाल करते हुए पीड़ित वर्ग के असंतोष को संवेदन शून्य बना दिया है, क्योंकि वे तुच्छ भौतिक इच्छाओं को उत्तेजित करता है जिन्हें संतुष्ट करना बहुत सरल है। इसका परिणाम ये हुआ है कि मनुष्य का बहुआयामी व्यक्तित्व विलुप्त हो गया और उसके व्यक्तित्व का एक ही आयाम रह गया है, उसकी तुच्छ भौतिक इच्छाओं की संतुष्टि। इस तरह उपयोगवादी संस्कृति मनुष्य के व्यक्तित्व पर हावी हो गई है, जिसने उसकी सृजनात्मक स्वतंत्रता के विचार को बहुत पीछे धकेल कर उसे एक आयामी मनुष्य बना दिया है। स्वतंत्रता के विविध आयाम। स्वतंत्रता के विविध आयाम हो सकते हैं, लेकिन इसके हम चार मुख्य आयामों को देखने की कोशिश करेंगे। नागरिक स्वतंत्रता, इसमें व्यक्तिक या निजी स्वतंत्रता शामिल की जाती है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता में दैहिक स्वतंत्रता, विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, धर्म के अनुपालन की स्वतंत्रता, अनुबंध करने जैसी स्वतंत्रताएँ आती हैं। इन स्वतंत्रताओं पर प्रतिबंध होने से व्यक्ति की निजता प्रभावित होती है। नागरिक स्वतंत्रता पर प्रतिबंध तभी लगाना चाहिए जब इसके प्रयोग से समाज पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता हो। यह स्वतंत्रता भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 में वर्णित है।
राजनीतिक स्वतंत्रता। राजनीतिक स्वतंत्रता का सामान्य अर्थ शासन पर अंकुश रखने और सरकार बनाने तथा सरकार पर नियंत्रण रखने की क्षमता से है। यह लोकतंत्र में भागीदारी व सरकार की नीतियों की आलोचना तथा समर्थन के संदर्भ में देखा जा सकता है। प्रत्येक व्यक्ति को मत देने का अधिकार व चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने की स्वतंत्रता से है। इसी स्वतंत्रता के अंतर्गत भारत में सभी वयस्क व्यक्तियों को मताधिकार प्राप्त है। आर्थिक स्वतंत्रता। आर्थिक स्वतंत्रता के दो पहलू हैं। प्रथम, प्रत्येक व्यक्ति को अपना आर्थिक व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता प्राप्त हो। इसके तहत किसी भी प्रतिबंध का निषेधीकरण किया गया है। दूसरा, आर्थिक स्वतंत्रता से तात्पर्य आर्थिक असमर्थता को दूर करने से संबंधित है। इसके तहत आर्थिक शक्तियों का प्रयोग सभी व्यक्तियों की स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के लिए किया जाना चाहिए, जैसे भारत में भूमि सुधार व मनरेगा आदि। सामाजिक स्वतंत्रता। सामाजिक स्वतंत्रता का तात्पर्य है कि धर्म, जाति व लिंग के आधार पर भेद नहीं होना चाहिए। यह सामाजिक स्वतंत्रता का पूरक है और नागरिक स्वतंत्रता का हिस्सा है। सारांश। इस अध्ययन से हमें पता चलता है कि स्वतंत्रता की अवधारणा में समय के साथ इसमें विकास होता रहा है। अपने विकास के चरण में स्वतंत्रता उदारवाद से शुरू होती है। उदारवाद के अंतर्गत ही ये सकारात्मक और नकारात्मक रूपों में विभक्त हो जाती है। मार्क्सवाद, नारीवाद व उपाश्रित दृष्टिकोण इसे एक अलग रूप में परिभाषित करने की कोशिश करता है। साथ ही इसके विविध आयाम भी विकास की अवस्थाओं के घोतक हैं, क्योंकि सबसे पहले नागरिक स्वतंत्रता की मांग हुई, इसके बाद सामाजिक स्वतंत्रता की बात हुई। आज के व्याख्यान में जाना कि स्वतंत्रता क्या होती है, इसके क्या स्वरूप हैं, इसके कौन-कौन से आयाम और दृष्टिकोण हैं। स्वतंत्रता पर प्रचलित विद्वानों के मतों का विवरण समझा। इसके अगले भाग में हम न्याय की अवधारणा को समझने का प्रयास करेंगे, न्याय के प्रचलित सिद्धांतों की विवेचना करेंगे और न्याय के विविध आयामों को जानने की कोशिश करेंगे। आज हम अपनी चर्चा को यहीं पर विश्राम देते हैं। आपके प्रश्न और सलाह हमेशा आमंत्रित हैं। नमस्कार।